वीव इंडिया की 34 सबसे बड़ी स्मार्टपून बनाने वाली कंपनी है और आफ लाइन में बात करें तो यह सेकेंड नंबर पर आते हैं लेकिन आप लोगों क्या लगता है कि वीव जैसी कंपनी के बारे में आपको सब पता है तो मुझे असल नहीं लगता क्योंकि इस कंप सब्सक्राणिक्स ने वीव को सिर्फ इसलिए बनाया था ताकि वह उपो के साथ पैरलल काम कर सके यानिकी ओपो भी फोन बेचे और वीव भी फोन बेचे लेकिन जो वीव के फोन सोंगे ना वो मेली कॉंसेंट्रेंट होंगे म्यूजिक के उपर यानिकी वीव सिर्फ चिप लगी थी और उस फोन का नाम था वीव एक्स वन जो की रिलीज वा था 2012 में तो यह इंट्रेस्टिंग बात है कि इन्होंने पहला ऐसा फोन बनाया था जिसके अंदर डेडिकेड़ हाइफाई और चिप लगी थी ताकि मीजिक का जो एक्सपीरियंस है वो काफी अच् 2015 में ही टाइटल स्पॉंसर बन गए थे आईटी एल के तो यहीं काफी ट्रस्टिंग आते और इसमें एक और बात एड़ कर देना चाहता हूं कि 2022 यहीं टाइटल स्पॉंसर रहने वाले आईपी एल के तो आपको 2022 तक वीव आईपल दी देखने को मिलेगा और इससे भी अपने फोन से उसकरें वह साथी वीवो के फोन से मतलब कि क्याप्टर नमायरी का से लेखिए आरन मैं तक सब के पास जो फोन तेना वह सिर्वीव के बास ही तो शाद यह बात आप लोग अभी तक नहीं जहनते होंगे और बात यहीं पर खतम नहीं हो जाती वीवो ने जो यहां तक ही जो इंडिया में प्रो कबडी लीग होती है उसका भी टाइटल स्पॉंसर वीवो है और हम इंटरनेशनल यह बात करें तो जो फीफा वर्ल्ड कप वह था रशिया में 2018 के अंदर तो इसके अंदर भी वीवो ही एक मेन स्पॉंसर था और पात यहां पर ही खतम न अंदर इसके अंदर यह अपना खुट का बनाया वा जो वी अससेंट को भी डेवल्ल किया ता जो गूगल असिस्टेंट की जगा ले रहा था वीवो के फोंसमें तो यह में काफी इंटरस्टिंग बात है लेकिन सारी बाते हां पर खतम नहीं हो जाती क्योंकि वीवो नेक एपेक्स नाम के फोन का प्रोटोटाइब दिखाया था जिसके अंदर जो नीचे का आधा डिस्पले होता है वो पूरा फिंगर्रिंट डिस्केनर की तरीके से काम करेगा तो इसका मतलब यह कि आप अपने फोन को मल्टीपल फिंगर से साथ में लॉक कर सकते तो एक भी काफी इंट्रस्टिंग बात है लेकिन इस टाइप का फोन अभी तक हमें आज की देखने को नहीं मिला है और अगर हम अंडर डिस्प्ले फिंगर्पेंट स्कैनिंग टेक्निलोजी की बात करें तो वीवो वी लेवन प्रो सबसे सस्तर फोन है आज की डेट में जिसके अंदर आप अपप कैमरा का कंसेप्ट लेकर आए थी अपने वीवो नेक्स स्मार्ट्पून में तो यह काफी कमाल की बात है और अखर हम वीवो के इंडिया की कांट्रिब्यूशन की बात करें ना तो वीवो मेक इंडिया के अंदर अपने प्रोड़क्शन फेसिलिटी है जो वीवो की चाइना के बार सेविंध सबसे बड़ी प्रोड़क्शन फेसिलिटी जिसके अनर वो अपने फोन्स को बराते तो यह भी काफी इंट्रस्टिंग बात है तो यह थे कुछ इंट्रस्टिंग फेक्स वीवो के बारे में बाकी आप लोगों को इनमें से कौन सा फेक्स सबसे ज झार झार क्योंको इंट आपर रार की ऑ larger Earth के थेसिलिटी जिसके पाहा है में लोगों में फेक्स क्र फिसलिटी एकजुर अनर वोग गल्समें एकरोणे सी हमें लोगा फेक्स अनर से है रहाईना के रहाईना के बार के अनर फिसलिट हैं कर दोद्र्णकalnya से ऊनर बार क exposed बा